जाती है एक कहानी सुनते हैं दो बक्रियों की जो एक दूसरे की मदद करती है और दोनों का काम बन जाता है दो बक्रियां थी एक काम ताली बक्री एक भूरी बक्री गाउं के पास एक नाला था नाले के दोनों तरफ हरी हरी घास थी दोनों बक्रियां वहां घास चर्नी जाती थी नाले पर एक पेड गिर गया था इससे नाले पर एक पुल सा बन गया पुलपर से होकर बक्रियां नाले के एक तरफ से दूसरी तरफ आया जाया करती थी एक दिन की बात है बच्चों भूरी बक्री बुली नाले के दूसरी तरफ चल कर वहां के हरी हरी घास खाती हूँ बहुत मज़ा आएगा काली बक्री ने थोड़ी देर बात सूचा अब नाले के दूसरी और की घास खा कर देखती हूँ नाला पार करना था दोनों बक्रियां पुल पर से चल दी पुल बहुत पतला था उस पर से एक ही बक्री जा सकती थी जब दोनों बक्रियां पुल के बीच में पहुँच गई तो सोचने लगी कि आप क्या करें धुरी बक्री बोल बेहन क्या करें हम दोनों एक साथ तो नहीं जा सकती मैं बैट जाती हूँ, तुम मेरे उपर से निकल जाओ काली भक्री ने कुछ सोचा और खुद बैट गई काली भक्री बोली मैं बैट जाती हूँ, पहले तुम क्यों नहीं निकल जाती भूरी बक्री ने धीरे से पाउं रखे और काली बक्री के उपर से दूसरी ओर कूद गई काली बक्री उठकर खड़ी हो गई दोनों ने पीछे मुढ कर देखा भूरी बक्री बोली शुक्रिया बेहन बहुत बहुत शुक्रिया तुमने मेड़ी मदद की काली बक्री बोली, बहन सोच समझकर और मिलकर काम करने से काम आसान हो जाता है तो बच्चों, अगर दोनों बक्रियां सोच समझकर काम न करती, तो क्या होता? पुल पार नहीं कर पाती न? मिलकर एक दूसरे की मदद करने से दोनों का काम बन गया, ठीक है न?